नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपकी चैनल PharmacyPoint में। तो 31 मार्च 2022 से पहले जो आपका PAN card है उसको Aadharcard से लिंक करना आवश्यक हो गया है, क्योंकि सरकार ने नोटिफिकेशन निकाल दिया है कि अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो जो आपका PAN card है उसको कैंसिल किया जा सकता है और आपके ऊपर दस हज़ार रुपये की पेनाल्टी लगाई जा सकती है। तो आप कैसे चेक करेंगे कि जो आपका PAN card है वो Aadharcard से लिंक है, और अगर लिंक नहीं है तो आप उसको कैसे लिंक करेंगे, मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो इसके लिए आपको क्रोम ब्राउज़र में आना है और आप इसको अपने स्मार्टफोन से भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको इनकम टैक्स सर्च करना है। तो चलिए हम यहाँ से इनकम टैक्स सर्च करते हैं और कुछ इस तरह की ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो जाएगी। आप यहाँ पे देख सकते हैं income tax dot G O V dot in. तो इसी पे आपको क्लिक करना है और आप जैसे ही इस पे क्लिक करेंगे यहाँ पे इनकम टैक्स की ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो चुकी है। आप यहाँ पे देख सकते हैं income tax department government of India. तो अगर आपने अपने PAN card को Aadharcard से लिंक कर दिया है तो आप उसका स्टेटस यहाँ पे चेक कर सकते हैं, और अगर नहीं किया है फिर भी आप यहाँ पे स्टेटस चेक कर सकते हैं। और अगर आपका PAN card Aadhaar से लिंक नहीं है तो आपको लिंक आधार पे क्लिक करना होगा और यहाँ से आप अपने PAN card को Aadharcard से लिंक कर सकते हैं। तो मैंने अपने PAN card को पहले ही लिंक कर दिया है, तो हम यहाँ पे अपना स्टेटस चेक करेंगे। तो देखिए कुछ इस तरह का यहाँ पे पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको अपना पैन नंबर भरना है और उसके बाद आधार नंबर भरना है। तो चलिए हम यहाँ पे अपना पैन नंबर भरते हैं। हमने यहाँ पे अपना पैन नंबर भर दिया। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना आधार नंबर भरना है। तो हमने यहाँ पे अपना आधार नंबर भर दिया। उसके बाद आपको व्यू लिंक आधार स्टेटस पे क्लिक करना। देखिए यहाँ पे मेरा PAN card जो है वो Aadharcard से लिंक है, तो यहाँ पे मुझे कुछ नहीं करना है, आपको यहाँ पे ओके कर देना है। लेकिन अगर आपका लिंक नहीं शो कर रहा है तो आपको जाना है लिंक आधार पे, आप इस पर क्लिक करेंगे और देखिए जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको अपना पैन नंबर भरना है, उसके बाद यहाँ पे आपको अपना आधार नंबर भरना है। उसके बाद जो नाम आपका, जो नाम आपका आधार नंबर में लिखा है, जैसे ही स्पेलिंग है वैसे ही आप यहाँ पे इसको लिखेंगे। उसके बाद आप यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर भरेंगे जो आपका Aadharcard में रजिस्टर है। उसके बाद आप इस पर क्लिक करेंगे, इस पर क्लिक करेंगे और उसके बाद इस पर क्लिक करेंगे और उसके बाद लिंक आधार पे क्लिक करेंगे। जो आपका फ़ोन होगा उस पर ओटीपी आएगा, आप उस ओटीपी को सबमिट कर देंगे और इस तरह जो आपका PAN card है वो आपके Aadharcard से लिंक हो जाएगा। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसे लगी, आप इस वीडियो को लाइक करें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब करें और जो भी आपके फ्रेंड्स हैं, इसके अलावा फैमिली रिलेटिव्स हैं, उनके साथ भी इस वीडियो को ज़रूर से शेयर करें, जिससे कि वो भी अपने PAN card को अपने Aadharcard से लिंक कर सकें। तो दोस्तों आपका ये वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद।